तो HIMACHAL में मौसम सर्द हो गया है, जहाँ पर एक तरफ पहाड़ों में बर्फबारी हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ सैलानी इस बर्फबारी का लुत्फ उठा रहे हैं। तो कहीं बर्फबारी से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। वहीं तापमान में आई गिरावट से पूरा प्रदेश ठंड से ठिठुर रहा है। पहाड़ों की बर्फबारी ने निचले इलाकों में भी ठंड को काफी ज्यादा बढ़ा दिया है। तो बता दें आपको कि पहाड़ी इलाकों में लगातार हो रही बर्फबारी के बाद अब मौसम जो है कई जगहों पर जो ठंड है, तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है, ठंड काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है। और अगर दिल्ली एनसीआर की बात की जाए तो यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा जो ठंड तापमान है उसमें गिरावट दर्ज की गई है। हालांकि HIMACHAL की बात की जाए तो HIMACHAL में कई जगहों पर बर्फबारी जो है वो हो रही है और कई जगहों पर धूप भी खिली हुई है, लेकिन ठंड कहीं से कम नहीं हो रही है। और बता दें आपको प्रशासन की तरफ से भी इसको लेकर अलर्ट जारी किया गया है। हालांकि अभी मौसम विभाग की तरफ से अनुमान ये लगाया गया है कि अभी कुछ समय तक बर्फबारी ना भी हो। और चलिए ग्राफिक्स के जरिए बताते हैं आपको HIMACHAL का तापमान SHIMLA में पाँच डिग्री सेल्सियस, MANALI में एक डिग्री सेल्सियस, पालमपुर में तीन डिग्री सेल्सियस, कुल्लू में तीन डिग्री सेल्सियस, वहीं SHIMLA में पाँच डिग्री सेल्सियस, पालमपुर में तीन डिग्री सेल्सियस ये तापमान हम आपको बता दें। तो फिलहाल तो HIMACHAL में मौसम बेहद सर्द बना हुआ है और इसका जो असर है वो मैदानी इलाकों में भी काफ़ी हद तक पड़ रहा है, बता दें आपको। और हालांकि मौसम विभाग का कहना है कि काफ़ी अभी जो बर्फबारी ना भी हो लेकिन जो ठंड है वो ऐसे ही बनी रहेगी और निश्चित तौर पर अगर पहाड़ी इलाकों में ठंड का प्रकोप बना हुआ है तो इसका असर मैदानी इलाकों में भी पड़ता दिखेगा। तो बता दें आपको कि HIMACHAL में मौसम का जो हाल बना हुआ है यहाँ पर वो हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि अभी तक फिलहाल कई जगहों पर तो धूप खिली हुई थी, लेकिन इस बार का जो दिसंबर में जो मौसम रहा है वो सबसे अब तक के तीन सालों में सबसे ज़्यादा सर्द रहा है और सबसे ज़्यादा जो बर्फबारी है वो हुई है। हालांकि बताया जा रहा है कि बागवानों के लिए मौसम जो है बेहद अच्छा रहता है, क्योंकि जो चिलिंग our खासकर सेब की फसल को चाहिए होते हैं, सेब की फसल को, वो यहाँ पर भरपूर मिल गए हैं। हालांकि जो सैलानी हैं वो भी काफ़ी संख्या में पहाड़ों का रुख कर रहे हैं, क्योंकि खासकर इस मौसम का इंतज़ार पूरे साल बना रहता है लोगों को। और यही वजह है कि बेतहाशा ठंड के समय में भी जो सैलानी है वो इस वक्त खासकर स्नोफॉल को या बर्फ़ में बर्फ़ का लुत्फ उठाने के लिए HIMACHAL प्रदेश या अन्य पहाड़ी राज्यों का रुख करते हैं।